हेलो दोस्तों, मैं अमित कुमार Poddar Biology के इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग क्लास ट्वेल्व का यूनिट फर्स्ट का चैप्टर फर्स्ट के Objective क्वेश्चन और आंसर को देखेंगे। इसमें मैंने 20 क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट तैयार किया है जो आपको 2022 एग्ज़ाम बोर्ड परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसके अलावे इससे क्वेश्चन आपका अन्य सभी प्रतियोगिता परीक्षा में भी पूछा जाएगा, तो इसे आप लोग प्रैक्टिस सेट को पूरा लगाएं और इसमें आप देखें कि आपने कितना सही बनाया और कमेंट बॉक्स में आप जितना सही बनाए, जिसका जितना सही आंसर दिए उसे कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर भेजें, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो चलिए चैप्टर शुरू करने से पहले हम लोग आपको बता दूं कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा लें ताकि इस तरह के नए वीडियो आपको डेली मिलता रहे। और वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट करें, लाइक करें और अन्य दोस्तों को भी शेयर करें। चलिए तो हम लोग शुरू करते हैं। क्लास ट्वेल्व का फर्स्ट यूनिट है रिप्रोडक्शन और जनन। इसमें जिसका हम लोग first chapter reproduction in organi organism यानी कि जीवों में जनन के बारे में हम लोग प्रैक्टिस सेट देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपका है, द्विलिंगी प्राणियों के उदाहरण कौन है? जिसमें आपका चार ऑप्शन दिया गया है। द्विलिंगी प्राणियों के उदाहरण कौन है? तो चार ऑप्शन आपका है। चार ऑप्शन में आपका सबसे पहला है, सबसे पहला आपका है स्पंज, सबसे पहला है स्पंज और बी है टेप वर्म या फीता कृमि, फीता कृमि को ही इंग्लिश में टेप वर्म कहा जाता है। सी आपका ऑप्शन है जोंक या इसको इंग्लिश में लीच कहते हैं और डी ऑप्शन है इनमें सभी। तो आप जल्दी से इसका आंसर लगाएं और देखें। चलिए तो इसका आंसर मैं बताता हूँ। इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, ऑप्शन डी। चलिए द्विलिंगी प्राणी ये सभी हैं, स्पंज, टेपवर्म और जोंक, अर्थात इसमें नर और मादा जननांग एक ही जीव में उपस्थित होते हैं। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ऋतुस्राव चक्र, मेंस्ट्रुअल साइकिल किसमें होता है? ऋतुस्राव चक्र निम्न में से किसमें होता है? चलिए तो इसमें आपका पहला ऑप्शन है ऑप्शन ए मनुष्य में, बंदर में, सी चिंपैंजी में और डी इनमें सभी। तो पहला ऑप्शन को देखेंगे, मनुष्य में होता है, बी बंदर में भी होता है और सी चिंपैंजी में भी होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, इनमें सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सजीव प्रजनक नहीं है? निम्न में से कौन सजीव प्रजनक नहीं है, अर्थात निम्न में से कौन विविपेरस नहीं है? तो पहला ऑप्शन आपका मुर्गी, ऑप्शन बी है गाय, ऑप्शन सी है बकरी और ऑप्शन डी है मनुष्य। अर्थात यहाँ बताया जा रहा है कि सजीव प्रजनक अर्थात कौन सा ऐसा जीव है जो अपने जो बच्चे को जनन नहीं करता, यानी कि सजीव प्रजनक नहीं है, अर्थात वह अंडे को जनन करता है। तो इसका आंसर हो जाएगा मुर्गी। मुर्गी जो है वो अंडे जनन करती है, अंडे जन्म देती है, अंडे जन्म देती है, ना कि बच्चे को जन्म देती है। चलिए तो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन को फिर से देखते हैं। Next question chapter sorry next next question question number चार की ओर चलते हैं, जिसमें है चार नंबर क्वेश्चन, शरीर से बाहर होने वाले निषेचन को क्या कहते हैं? शरीर से बाहर होने वाले निषेचन को क्या कहते हैं? Option A in vitro, option B in vivo, option C A और बी दोनों, और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो शरीर से बाहर होने वाले निषेचन को पात्रे निषेचन कहा जाता है, अर्थात इन विट्रो कहलाएगा, इन विट्रो निषेचन कहलाएगा। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, निम्न में से कौन उभयलिंगी पादप नहीं है? निम्न में से कौन उभयलिंगी पादप नहीं है? पपीता, सरसों, मक्का, गुड़हल। निम्न में से कौन उभयलिंगी पादप नहीं है? अर्थात पपीता ऑप्शन है ए, ऑप्शन बी है सरसों, ऑप्शन सी है मक्का और ऑप्शन डी है गुड़हल। अर्थात उभयलिंगी पादप नहीं है तो पपीता इसका आंसर हो जाएगा। पपीता उभयलिंगी पादप नहीं है, पपीता एक लिंगी पादप है जिसमें नर और मादा दोनों अलग अलग पौधे पे लगता है फल। चलिए तो next question, question number six, अगैब में वृद्धि प्रजनन किसके द्वारा होता है? अगैब में वृद्धि प्रजनन किसके द्वारा होता है? अगैब में वृद्धि प्रजनन ऑप्शन ए है बुलबुल के द्वारा, ऑप्शन बी है सकड़ के द्वारा, ऑप्शन डी है स्टोलन के द्वारा, ऑप्शन डी है ऑप्शन सी है स्टोलन के द्वारा और ऑप्शन डी है राइजोम के द्वारा। ऑप्शन तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए अगैब में वृद्धि प्रजनन बुलबुल के द्वारा होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, युग्मक स्थानांतरण होता है। युग्मक स्थानांतरण होता है अर्थात युग्मक एक स्थान से दूसरे स्थान पर किसके द्वारा स्थानांतरण होता है? पहला ऑप्शन है जल द्वारा, ऑप्शन बी वायु द्वारा, ऑप्शन सी कीट द्वारा, ऑप्शन डी इन सभी के द्वारा।
तो आपका ऑप्शन इसमें जल के द्वारा भी होता है, वायु के द्वारा भी होता है और कीट के द्वारा भी होता है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से इनमें कौन केवल एक बार अपने जीवन काल में पुष्प पैदा करता है? इनमें से कौन केवल एक बार अपने जीवन काल में पुष्प पैदा करता है? अर्थात कौन सा ऐसा पादप है इनमें इसमें पूरे जीवन काल में केवल एक बार ही पुष्प लगता है? ऑप्शन ए है आम, ऑप्शन बी बांस, ऑप्शन सी लीची, ऑप्शन डी जामुन। अर्थात इसका आंसर हो जाएगा बांस। इसका आंसर हो जाएगा बांस। बांस में, बांस के पूरे जीवन काल में पचास से सौ वर्षों के आयु में एक बार ही पुष्प लगते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, इनमें से किसमें जल माध्यम से निषेचन होता है? इनमें से किसमें जल के माध्यम से निषेचन होता है? ऑप्शन ए है शैवाल, ऑप्शन बी है ब्रायोफाइटा, ऑप्शन सी है टेरिडोफाइटा एवं ऑप्शन डी है इन सभी में। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ऑप्शन डी अर्थात शैवाल एल्गी में भी जल माध्यम से निषेचन होता है, ब्रायोफाइटा में भी जल के माध्यम से निषेचन होता है और टेरिडोफाइटा में भी जल की उपस्थिति में निषेचन होता है। चलिए इसका आंसर हो जाएगा D. Next question, question number ten, मनुष्य के युग्मकों अर्थात गैमेट्स में गुणसूत्र अर्थात क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है? मनुष्य के युग्मकों में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन ए है इक्कीस, ऑप्शन बी है तेईस, ऑप्शन सी है चौवालीस और ऑप्शन डी है छियालीस। अर्थात मनुष्य के युग्मक में क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है? मनुष्य के युग्मकों में क्रोमोसोम की संख्या हो जाती है छियालीस, छियालीस। इसका ऑप्शन आंसर हो जाएगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर ग्यारह, मुकुलन द्वारा जनन किसमें होता है? मुकुलन द्वारा जनन किसमें होता है? अर्थात बडिंग के द्वारा जनन किसमें होता है? ऑप्शन ए है यीस्ट में, ऑप्शन बी है जीवाणु में, ऑप्शन सी है पाइनस में, ऑप्शन डी है चीर में। तो बडिंग के द्वारा जनन होता है ऑप्शन ए यीस्ट में, ऑप्शन ए यीस्ट में, यीस्ट में मुकुलन द्वारा जनन की क्रिया होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है द्विखंडन किसमें पाया जाता है? द्विखंडन किसमें पाया जाता है?
द्विखंडन ऑप्शन ए है अमीबा में, ऑप्शन बी है पैरामीशियम में, ऑप्शन सी है जलकुंभी में और ऑप्शन डी है अमीबा तथा पैरामीशियम दोनों में। अर्थात इसका आंसर हो जाएगा option D, option D amoeba तथा पैरामीशियम में द्विखंडन विधि के द्वारा जनन होता है। चलिए next question, question number thirteen, मध्य चक्र ऑस्ट्रस साइकिल किसमें पाई जाती है? मध्य चक्र किसमें पाई जाती है? अर्थात ऑप्शन ए है गाय में, ऑप्शन बी है कुत्ते में, ऑप्शन सी है भेड़ में और ऑप्शन डी है सभी में। अर्थात मध्य चक्र जो पाई जाती है वो इन सभी में पाई जाती है, गाय, कुत्ता, कुत्ते, भेड़, इन सभी में मध्य चक्र की क्रिया होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, जब संतति की उत्पत्ति एकल जनक द्वारा होती है तब यह क्या कहलाता है? जब संतति की उत्पत्ति एकल जनक द्वारा होती है तब यह क्या कहलाता है? ऑप्शन ए लैंगिक जनन, ऑप्शन बी अलैंगिक जनन, ऑप्शन सी ए और बी दोनों और option D none of this, यानी इनमें से कोई नहीं। तो जब संतति की उत्पत्ति एकल जनक द्वारा होती है, अर्थात एक ही जनक भाग लेते हैं जनन की प्रक्रिया में, तो ऐसे जनन को अलैंगिक जनन कहते हैं। ऐसे जनन की क्रिया को अलैंगिक जनन कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोनोडिया का निर्माण किसमें, इनमें से किसमें होता है? कोनोडिया का निर्माण इनमें से किसमें होता है? ऑप्शन ए है फर्न, ऑप्शन बी है पेनिसिलियम, ऑप्शन सी है स्पाइरोगायरा और ऑप्शन डी है कारा। तो कोनोडिया का निर्माण जो है, कोनोडिया के द्वारा जनन पेनिसिलियम में होता है। कोनोडिया का निर्माण पेनिसिलियम में होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, भ्रूणपोष में कितने क्रोमोसोम होते हैं? भ्रूणपोष में कितने क्रोमोसोम होते हैं? अर्थात एम्ब्रायोसेक में कितने क्रोमोसोम होते हैं? ऑप्शन ए है एन, ऑप्शन बी है टू एन, ऑप्शन सी है थ्री एन और ऑप्शन डी है नन ऑफ दीज, अर्थात इनमें से कोई नहीं। तो भ्रूणपोष में थ्री एन क्रोमोसोम होते हैं। भ्रूणपोष में थ्री एन क्रोमोसोम होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, इनमें से किसे बंगाल का आतंक कहा जाता है? इनमें से किसे बंगाल का आतंक कहा जाता है? ऑप्शन ए जलकुंभी, ऑप्शन बी केला, ऑप्शन सी कमल और ऑप्शन डी हाइड्रिला। तो बंगाल का आतंक जो कहा जाता है वो जलकुंभी को कहा जाता है। बंगाल का आतंक जलकुंभी को कहा जाता है क्योंकि यह अधिक अत्यधिक मात्रा में जलाशयों में अपना फैलाव करता है, इसलिए इसे बंगाल का आतंक कहा जाता है। और जलकुंभी के ज़्यादा फैलने से पानी के अंदर का ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब कर लेता है, खींच लेता है, जिससे और पानी के अंदर ऑक्सीजन को जाने भी नहीं देता, जिस कारण से अंदर वाले जीव, पानी के अंदर रहने वाले जीव घुट करके मर जाते हैं, इसीलिए इसे बंगाल का आतंक भी कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, इनमें से कौन अगुणित है? इनमें से कौन अगुणित है? अर्थात चलिए ऑप्शन ए है ओवरी, ऑप्शन बी है एंथर, ऑप्शन सी है पॉलन ग्रेन्स और ऑप्शन डी है zygote. Option A ovary, option B anther, option C pollen grains और ऑप्शन डी जाइगोट। इनमें से कौन अगुणित है? तो ऑप्शन सी, ऑप्शन सी जो है वह अगुणित है, अर्थात पॉलन ग्रेन्स यानी कि परागकण अगुणित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 19 नंबर, इनमें सबसे ज़्यादा गुणसूत्र किसमें होता है? इनमें सबसे निम्न में सबसे ज़्यादा गुणसूत्र किसमें होता है? तो ऑप्शन ए है मानव, ऑप्शन बी है कैजुराइना और ऑप्शन सी है ऑफियोग्लैसम नामक फर्म और ऑप्शन डी है जियामेज मक्का। तो सबसे ज़्यादा गुणसूत्र निम्न में से ऑफियोग्लैसम नामक फर्न में पाया जाता है। सबसे ज़्यादा गुणसूत्र ऑफियोग्लैसम नामक फर्न में पाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है इस प्रैक्टिस सेट का। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है और अंतिम क्वेश्चन, कौन निम्न में कौन 12 वर्षों में एक बार पुष्प धारण करता है? निम्न में कौन 12 वर्षों में एक बार फूल उत्पन्न करते हैं अर्थात पुष्प धारण करता है? पर ऑप्शन ए है नीला कुरंजी, ऑप्शन बी है मेलाकोना, ऑप्शन सी है जैकफ्रूट और ऑप्शन डी है चिलगोजा। तो 12 वर्षों में एक बार पुष्प धारण निम्न में से होगा आंसर ए, नीला कुरंजी। नीला कुरंजी एक प्रकार का पौधा है जिसमें प्रत्येक बारह वर्षों में अत्यधिक पुष्प उत्पन्न होता है। तो आज का ये प्रैक्टिस सेट यहीं पे समाप्त होता है। और आप कैसा लगा ये प्रैक्टिस सेट और आपने कितना आंसर दिया सही, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और इन सभी को आप अपने कॉपी में ज़रूर नोट कर लें। यह आने वाले बोर्ड एग्ज़ाम में बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इससे क्वेश्चन गारंटी, इससे क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा। और इसी तरह के वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारे अन्य वीडियो के वीडियो को भी देखें। और नेक्स्ट फिर हम लोग मिलते हैं चैप्टर टू के प्रैक्टिस सेट में। इसका नाम है पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।